सभी को हरी कृष्णा तो ये जो श्लोक है वो है तियालिस वार अध्याय नमबर है दो तो चलिए शुरू करते हैं कामात माने सुर्ग परा जनम कर्म फल प्रदाम क्रिये विशे शुब हुलामा भोगे शुरे गतिम प्रती और इसका अर्थ है इस श्लोक का अर्थ है जो अपने श्री कृष्णा है वो अर्जुन से कह रहा है कि जित्ते भी लोग है उनको स्वर्ग की प्राप्ति है फिर उच्च जनम की प्राप्ति चीए वो जित्ते भी कार्य करते हैं अर्थ होता है वो है आश्वरे को भूगना तो अब जो दूसरा श्लोक है वो है अठार व्याज्याय का चौनवा श्लोक तो चलिए शुरू करते हैं द्रम्म भूत प्रसनात्मा ना सोचती ना कांगसती सम्हे सर्वेशू भूतेशू मद्भक्तिम लबते परम अरी करते हैं